Welcome to my channel. तो आज के tarot reading का टॉपिक है your first intimate night with your spouse. तो किस तरीके की यहाँ पर स्पाइसी डिटेल्स हम देखेंगे। तो ये जो है एक 18 प्लस reading है, अगर आप 18 प्लस नहीं हैं तो आप इस reading को ना देखें। यहाँ पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं, pile number one, pile number two. Pile number one को आप स्ट्रॉबेरी से चूज कर सकते हैं या फिर अपने ज़ोडिएक साइन से चूज कर सकते हैं। उसी तरीके से पाइल नंबर टू है, आप ट्री से चूज कर सकते हैं या फिर अपने ज़ोडिएक साइन से चूज कर सकते हैं। पाइल नंबर वन, अगर आपने स्ट्रॉबेरी को चूज किया या फिर आपका ज़ोडिएक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं किस तरीके के Intimate night आपकी रहेगी। पहला कार्ड आ रहा है द एम्प्रेस, शुरुआत बहुत अच्छी हुई है। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है knave of chalices, page of cups की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है हैंगमैन, अभी मैं आपको ज़ोडिएक साइन बताती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए थ्री ऑफ कप्स, नेक्स्ट आ रहा है द स्टार, aquarius एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे चेरियट, नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे डेविल और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे फाइव ऑफ पेंटिकल्स। ओके, तो यहाँ पे पहले मैं आपको ज़ोडिएक साइन बता देती हूँ, उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। तो यहाँ पर जो है मुझे यहाँ पे Capricorn की energy, Aquarius energy, Cancer, Aries, Leo, sagittarius, Virgo और Aries, Leo, sagittarius मैंने बोल दिया ना, हम्म, यही जो है यहाँ पे प्रोमिनेंटली ज़ोडिएक साइन है। तो यहाँ पे आपकी Intimate night की बात करी जा रही है, मेल और फीमेल हो, आप अपने जेंडर से रेजोनेट करना या जिस भी पार्टनर के लिए आप देखना चाहते हो। तो यहाँ पे पहला कार्ड ही एम्प्रेस आया है। यहाँ पे फीमेल वर्जन जो है वो काफ़ी हाईली डोमिनेंट होंगी और ऐसा नहीं है कि आप जो है उनके सामने सबमिसिव हो, लेकिन आप दोनों के बीच में जो एक कंडीशन है या बॉन्डिंग है इस तरीके की होगी कि आप जो है पहले उन्हें काफ़ी हद तक एक कंफर्टेबल पोजीशन में लेकर आना चाहते हो। हालांकि वो डोमिनेंट है लेकिन उसके बावजूद जो है आप दोनों के बीच में नर्वसनेस नहीं है। तो यहाँ पे ये चांसेस हैं कि आप लोगों की love marriage हो रही है, तो इस तरीके की सिचुएशन है। यहाँ पर जो है आप दोनों एक दूसरे को अच्छी तरीके से जानते हो या पहचानते हो। यहाँ पे नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ वॉन्ड्स है। टू ऑफ वॉन्ड्स जो है एक डिसीजन मेकिंग पावर को कहते हैं, या कह सकते हैं कि आप लोग कोई डिसीजन ले रहे हो तो आप इंटीमेट अपनी बातों को या अपनी जो इंटीमेट चीज़ों से रिलेटेड जो बातें हैं, जैसे कि डिफरेंट तरीके की प्रोटेक्शन को यूज़ करना या इस तरीके की बातचीत जो है वो अपने अच्छी तरीके से आप लोग कर रहे हो। तो यहाँ पे मेरे को ऐसा नहीं लग रहा है कि आप लोग बहुत ज़्यादा अनजान हो या नर्वस एक दूसरे के लिए हो, ऐसा नहीं है। हालाँकि मैं उसके मूवमेंट्स तक आ रही हूँ, इवेंट्स तक आ रही हूँ, क्योंकि जिसकी लोगों को बहुत ज़्यादा जल्दी होती है सुनने में, लेकिन जो मैसेजेस आ रहे हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। नेक्स्ट आ रहा है पेज ऑफ कप्स है। पेज ऑफ कप्स जो है आप लोग काफ़ी हद तक एक दूसरे से साथ जुड़े हुए हो या कह सकते हैं कि लव marriage हो रही है, तो आपकी फ्लर्टेशन वाली सिचुएशन जो है वो क्रिएट होगी। जो भी आपकी मेमोरीज पास्ट में बनी होंगी आप उन सारी चीज़ों को याद कर रहे हो और उससे जो है एक अच्छी मेमोरी को और ज़्यादा बनाने की कोशिश कर रहे हो। यहाँ पे आप एक दूसरे को प्रॉमिस भी कर रहे हो कि आप लोग जो है वो एक दूसरे का हमेशा साथ देना चाहोगे और एक दूसरे को जो भी, जैसे मैंने कहा अभी कि आप जो है वो कॉन्ट्रासेप्टिव्स की या प्रोटेक्शन की बातें कर रहे हो, तो वो सारी चीज़ें भी आप लोग डिस्कस सही तरीके से कर रहे हो, जो कि एक सही है एक मैच्योर रिलेशनशिप के लिए। तो वो चीज़ जो है वो आप एक दूसरे से बातचीत कर रहे हो और यहाँ पे जो है फिर जो है आप दोनों के मूवमेंट जो है वो एक फ्लर्टेशियस या किसिंग की तरीके से आएगा। आप दोनों के बीच में एक सेक्सुअल टेंशन होगी और आप दोनों ही जो है एक दूसरे के पास आना चाहोगे, लेकिन यहाँ पे जो मैन है वही जो है यहाँ पर इनिशिएशन कर रहे हैं। कहीं ना कहीं आप भी जो है उन्हें टीज करना चाहोगे या चाहोगी, लेकिन फिर भी जो है यहाँ पे मैन ही जो है वो इनिशिएट कर रहा है। नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ वॉन्ड्स है। तो एस ऑफ वॉन्ड्स जो है वो न्यू एक्शन को, न्यू बिगनिंग को दिखाता है। हालाँकि जैसे मैंने पहले भी कहा आपको कंफर्टेबल ज़रूर करेंगे जिस भी इन्वायरमेंट में ये सारी चीज़ें हो रही हैं, तो वो जो भी मौसम हो वहाँ पर, ठंड हो या गर्मी हो या बरसात हो, जो भी मौसम हो, तो वहाँ पर जो है ऐसी चीज़ हो रही है। यहाँ पे मुझे या तो ये लग रहा है कि कोई रेस्टोरेंट है, कोई स्यूट है, वहाँ पर ऐसी एनर्जी है, या फिर जो है ये कोजी इन्वायरमेंट है, चाहे आपका घर ही क्यों ना हो अपना, लेकिन वहाँ पे काफ़ी कोजी इन्वायरमेंट है। अगर ठंड है तो वहाँ पे चिमनी या अ, हीटर या ब्लोअर ऐसा चल रहा होगा जिससे जो है आप लोग कंफर्टेबल हो पाएँ और आप लोगों की बातचीत में जो है जो आपकी पास्ट की मेमोरीज बनी है, जो आपकी रिलेशनशिप में बातचीत होती होगी, थोड़ी सी sensual चीज़ें भी है, टेंशन भी है, तो आप लोग एक दूसरे को काफ़ी हद तक टीज भी करोगे। कुछ जो Intimate बातें होती हैं जो एक एडल्ट की होती हैं, अब सब कुछ यहाँ पे क्रिएट करना आ, मैं सही नहीं समझती हूँ क्योंकि यूट्यूब की गाइडलाइंस भी होती हैं और अपनी भी कुछ रिस्पेक्ट होती है। तो उसी चीज़ को मैं कंटिन्यू कर रही हूँ कि आप दोनों में जो टीजिंग एनर्जी है, जो Intimate बातें होंगी, जो भी आपकी थोड़ी डर्टी टॉक होगी, वो जो है आप एक दूसरे से करोगे और फिर जो है आप लोग पूरी तरीके से अपने एक्शन वाले मोड में आने वाले हो। नेक्स्ट आ रहा हैंगमैन आया, तो हैंगमैन जो है पर्सपेक्टिव्स को भी दिखाता है, लेकिन एक तरीके से अवेकनिंग को भी दिखाता है। तो यहाँ पे आपकी सेंसुअलिटी की अवेकनिंग हो रही है, जो आपको प्लेजर या desires आपने अभी तक नहीं महसूस किए हैं, या फिर जो है जिस तरीके की आपके desires रहे हों, सपने हैं आपके भी होंगे उनके भी होंगे, तो उस चीज़ को जो है आप अच्छी तरीके से आ, एक विस्परिंग साउंड में, एक डर्टी टॉकिंग या विस्परिंग साउंड में जो है एक दूसरे से कह रहे हो और धीरे धीरे जो है एक दूसरे को अनड्रेस करना चाहोगे। यहाँ पर जो है दोनों ही जो है एक दूसरे को स्टेयर करने वाले हो, घूरने वाले हो और गलत वे में नहीं, काफ़ी लंबे समय से जो है आप लोग घूरना चाह रहे होगे एक दूसरे को, क्योंकि ये एक इस तरीके के मूवमेंट्स में जो है आप पहली बार ही आ रहे हो तो इसलिए जो है आपको थोड़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट होगी। नेक्स्ट आ रहा है थ्री ऑफ कप्स है, तो थ्री ऑफ कप्स जो है यहाँ पे सेलिब्रेशन हो रहा है, आप दोनों ही एक दूसरे को सेंशुअली जो है वो किस करना चाहोगे। यहाँ पे sensual जो sensual जोन्स है या इरोजेनस जोन्स है उसको जो है वो टच करना चाहोगे, किसिंग करना चाहोगे। यहाँ पे डीपर किस है वो आपको हिकीज देंगे, आप उन्हें हिकीज दोगे। यहाँ पर जो है लिप्स पे एक दूसरे को किसिंग हो रही है और डीपली किसिंग हो रही है, डिफरेंट टाइप की किसेज होती है तो वहाँ पे ये भी हो रहा है। यहाँ पे ईयर लोब की निबलिंग हो रही है या फिर जो बेली एरिया है उसकी निबलिंग हो रही है, नेवल पार्ट पे थोड़ा सा डर्टीनेस जो हम यहाँ पे मैसेजेस में देखेंगे तो उस तरीके की भी चीज़ें यहाँ पर हो रही है। तो प्रॉपरली आप लोगों के हार्मोन्स जो है वो काफ़ी हद तक अराउजल में आ जाएँगे और आप लोग दोनों ही इंटीमेट होने की पूरी पूरी इच्छा रखोगे। यहाँ पर जो है नेक्स्ट आ रहा स्टार का कार्ड है। जैसे ही आप लोग इंटीमेट होते हो तो आप दोनों को ही है एक सोलफुल कनेक्शन जो है वो क्रिएट हो जाएगा और आप दोनों को ही एक खुशी भी यहाँ पे महसूस होगी। हालाँकि यहाँ पे आप बॉडीली जूसेस को यूज़ करने वाले हो, ल्यूब, परफ्यूम्स, डिफरेंट टाइप के वैक्स या क्रीम्स आती हैं उस तरीके की चीज़ों से जिससे आप एक दूसरे को सेंशुअली थोड़ा सा ज़्यादा अराउजल फील करवा पाओ और एक दूसरे के साथ जो है वो यहाँ पर आ जाए। यहाँ पे स्क्रीमिंग वाली एनर्जी भी है तो आप दोनों के बीच में जो है वो थोड़ी सी आवाज़ जो है वो तेज़ होगी, हालाँकि आप दोनों के बीच में ही रहेगी, लेकिन आप दोनों ही जो है वो उस तरीके की बॉडी बॉडली मूवमेंट्स को या इंजॉय कर पाओगे। तो यहाँ पर जो है वो आपके ब्रेस्ट एरिया या चेस्ट एरिया को काफ़ी ज़्यादा एनगल्फ करना चाहेंगे। यहाँ पे किसिंग है ये प्रॉपरली और थोड़ा सा जो है रबिंग वाली सिचुएशन भी है, तो प्राइवेट पार्ट्स को एक दूसरे से रब करना या किसिंग करना और इनर थाइस में जो है वो किसिंग करना, इस तरीके की सिचुएशन आप दोनों के बीच में रहेगी। नेक्स्ट आ रहा है चेरियट आया है। जैसे ही फर्स्ट मोमेंट आपका हो जाएगा, थोड़े समय बाद पाँच या दस मिनट बाद जो है अब जो है आप लोग पूरी तरीके से एक दूसरे के सामने आ, हर तरीके की हेजिटेशन को छोड़कर एक जो डर्टीनेस वाली सिचुएशन है अब जो है वो आपको विस्पर करके या अराउजल भी फील नहीं करवाएँगे। वो आपसे कुछ कहेंगे कि कुछ ऐसा sensual चीज़ें कहेंगे जो मैं यहाँ पे नहीं कहूँगी, बट वो चीज़ जो है वो आपको और अराउजल फील करवा पाएगी और अब आप जो है वो उन्हें डोमिनेट करोगे। मैं फेमिनिन की बात कर रही हूँ। तो यहाँ पर जो है इनिशिएशन उनकी तरफ से होगा और यहाँ पर नेक्स्ट आ रहा है डेविल का कार्ड आया, Capricorn की एनर्जी, और नेक्स्ट आ रहा है फाइव ऑफ पेंटिकल्स। तो जितनी भी आपकी इच्छाएँ थी या उनकी इच्छाएँ थी, जो सिंगलहुड था या फिर आपने कभी इस चीज़ को एक्सपीरियंस नहीं किया था, उस चीज़ की जो अ, कह सकते हैं कसक जो थी वो अब जो है वो पूरी तरीके से फिल हो जाएगी और आप दोनों के जो भी पैशनेट मोमेंट्स है वो हालाँकि इंटीमेट हैं तो मैं इंटीमेट ही रहने दूँगी, मैसेजेस में देख लेंगे, लेकिन यहाँ पर जो है आपकी नाइट बहुत ज़्यादा स्पाइसी रहेगी। ओवरऑल आप तीन से चार राउंड्स जो है वो क्रिएट करेंगे। यहाँ पे डेविल का कार्ड आया, Capricorn की एनर्जी है। हाल पूरी तरीके से आप दोनों एक दूसरे से ऑब्सेस्ड क्रिएट ऑब्सेस्ड जो है वो हो जाएँगे। तो यहाँ पे ऐसी एनर्जी है। फीमेल्स के लिए मैं कह लेती हूँ कि वो जो है मैजिक वॉन्ड जो है वो काफ़ी हद तक जो है आपको अच्छी तरीके से सेटिस्फाई कर पाएँगे और आपकी सिचुएशन को एक तरीके से समझते हुए करेंगे। तो ऐसी सिचुएशन नहीं है कि आपको कोई पेनफुल कंडीशन हो रही है या और वो नहीं सुन रहे हैं, तो ऐसा एनिमलिस्टिक चीज़ें यहाँ पर नहीं है। और अगर आप एक मैन हैं तो आप वुमेन को अच्छी तरीके से एक हाई रेवरेंस में या एक हाईली रिगार्ड में जो है आप देखते हुए कि एक वाइफ है मेरी, तो उसको जो है मैं अच्छी तरीके से एक सेटिस्फाई भी कर पाऊँ और खुशी भी महसूस करवा पाऊँ। ये आपकी ड्यूटी बनती है और आप इस चीज़ को निभा रहे हो यहाँ पर। तो दोनों के अंदर जितने भी इमोशंस हैं, desires हैं, वो सारे यहाँ पे कंप्लीट हो जाएँगे। और जो मैंने कहा कि आपकी दोनों के मन में बहुत सारे जो लड्डू फूट रहे होंगे <laughs> वो जो है यहाँ पे फुलफिल हो जाएँगे। तो चलिए देखते हैं कुछ मैसेजेस कि वो आपसे क्या करना चाहेंगे या क्या कहना चाहेंगे। तो पहला आ रहा है I love you specially when you are naked. Next आ रहा है lay down and spread your legs, let me take control. Next आ रहा है strength up against the wall, powerful passion all night long. Next आ रहा है I am gonna go slow until you beg me to shoot you inside. Next आ रहा है morning love making is at high another level. Next आ रहा है you are my favourite cardio. तो वो ऐसा कुछ सोचेंगे या करेंगे, मैंने जैसे कहा मल्टीपल राउंड्स यहाँ पर होंगे। नेक्स्ट आ रहा है you are always on my mind, obsession है यहाँ पर। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पर नरिशिंग ईच अदर, तो एक दूसरे को नरिशमेंट भी दे रहे हो, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ आ, आपका कनेक्शन बन रहा है, बस इतना ही कहूँगी। नेक्स्ट आ रहा है so wet it slides in deep, you are ever had my greatest fantasies. Next आ रहा है फिश नेट dress. नेक्स्ट आ रहा है I want you to in so many ways that I can't put in into your words. तो उनकी इसी तरीके की भावनाएँ होंगी कि वो जो है वर्ड्स में भी जो है आपको बता नहीं पाएँगे कि किस तरीके से वो फील कर रहे हैं, लेकिन उनके एक्शन में जो है आपको दिख जाएगा कि उनकी किस तरीके की फीलिंग है और आपके दोनों के लिए ये स्वीटेस्ट मेमोरी रहेगी सारी ज़िंदगी के लिए। नेक्स्ट आ रहा है I love when you tell me I am yours. और लास्ट आ रहा है यू आर माई वीकनेस। तो उनको जो है ऐसा फील होने लग जाएगा कि आप उनकी वीकनेस हो, आप उनसे कुछ भी करा सकते हो। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स।
तो यहाँ पे एक स्टार कार्ड आया है, ओ स्टार चार्म आया है, aquarius एनर्जी है, नेक्स्ट आ रहा Taurus एनर्जी है और नेक्स्ट आ रहा हाई हील आई है। तो हो सकता है वो आपको कोई गिफ्ट दें, सरप्राइज दें, हो सकता है हाई हील्स हो या फिर काफ़ी एक्सपेंसिव हील्स हो, ये भी हो सकता है। और आपको जो वो गिफ्ट देंगे वो जो है आप उसी समय पहन लोगे या जो भी आपको दिया जाएगा, और वो आपके लिए बहुत ज़्यादा एक प्राइसलेस वाली सिचुएशन होगी और आप दोनों ही एक दूसरे में डीपली love जो है वो क्रिएट कर पाओगे, और सिर्फ इंटीमेटली नहीं इमोशनली भी। तो इस तरीके की एनर्जी है। चलिए देख लेते हैं उनकी तरफ से कुछ love सॉन्ग, आप दोनों कैसा महसूस करोगे। Signs of time Harry Style का, इसके लिरिक्स आप जाकर देख लेना किस तरीके की एनर्जी है या लिरिक्स क्या कहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है पोनी जिनोवाइन। तो जैसे मैंने कहा आपकी बहुत ज़्यादा स्पाइसी नाइट होएगी जो यहाँ पे बोलने में अच्छी नहीं लगेगी। रिस्ट्रिक्शन ये नहीं है कि मुझे बोलना नहीं आता, मुझे तो बहुत कुछ बोलना आता है, <laughs> लेकिन I am a adult, ठीक है, लेकिन अच्छा नहीं लगता है सुनने में और यूट्यूब की गाइडलाइंस है तो उसको जो है डीमोनेटाइज नहीं करना है सिचुएशन को। या नेक्स्ट आ रहा है I put a spell on you Nina Simone का, और नेक्स्ट आ रहा है हेलो अरका बाडू का। तो इस तरीके की एनर्जी है वो आप दोनों इसी तरीके से फील करोगे। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी reading, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you. Pile number two, अगर आपने ट्री को चूज किया या फिर आपका जोडिएक साइन इसमें से आता है तो चलिए देखते हैं किस तरीके की आपकी Intimate night रहेगी। कार्ड आ रहा है एस ऑफ पेंटिकल्स, शुरुआत बहुत अच्छी हुई है। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स, नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए द मैजिशियन, नेक्स्ट आ रहा है द फूल, नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स, नेक्स्ट आ रहा है हायरोफेंट, नेक्स्ट आ रहा है strength, six of wands, two of cups और नेक्स्ट आ रहा है टेन ऑफ कप्स। तो यहाँ पे जो है पहले मैं आपको जोडिएक साइन बता देती हूँ, फिर आपके इवेंट्स बताती हूँ। तो यहाँ पर जो है aquarius एनर्जी है, Capricorn की एनर्जी है, Taurus है, Gemini है और cancer है, pisces है, Taurus मैंने बोल दिया था। हम्म, तो यहाँ पर यही Leo एनर्जी भी है। तो यहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट यही जोडिएक साइन है। तो यहाँ पर जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि ज़्यादातर केसेस में आपकी अरेंज marriage होगी। यहाँ पर जो है एस ऑफ पेंटिकल्स आया है, यहाँ पे सॉलिड फाउंडेशन क्रिएट कर रहे हो आप दोनों ने ही जो है वो एक डिसीजन लिया है कि आप इन्वेस्ट कर रहे हो अपने इमोशंस को, अपने हार्मोन्स को और एक दूसरे के साथ लाइफ को बिल्डअप कर रहे हो। तो एक घर बनने वाली सिचुएशन है जिसमें हालाँकि ये जनरल मैसेजेस है, पहले मैं जनरल मैसेजेस देती हूँ, फिर उसके बाद इंटीमेट मोमेंट पे आएँगे। तो यहाँ पर जो है ये पर्सन आपके साथ एक फैमिली क्रिएट कर रहे हैं, एक बॉन्डिंग क्रिएट कर रहे हैं, जिसमें इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो इन्वेस्टमेंट जो है वो पैसे की भी है और एक इमोशंस की भी है। नेक्स्ट आ रहा फोर ऑफ वॉन्ड्स है। यहाँ पर शादी हो रही है, जैसे मैंने पहले भी कहा आपको, तो उस तरीके की उसमें खुशी जो है, जो एक्साइटमेंट है, वो आप दोनों के ही मन में है। हालाँकि यहाँ पे अरेंज marriage के ही मुझे ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं, क्योंकि हायरोफेंट भी आया है, इंस्टीट्यूशन है, बिलीफ सिस्टम के थ्रू हुआ है, सेम कास्ट सेम मतलब पेरेंट्स की मर्जी से वो सब चीज़ें हैं, लेकिन उसके बावजूद जो है यहाँ पर आप दोनों के मन में एक्साइटमेंट रहेगा और काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट है यहाँ पर। नेक्स्ट आ रहा है मैजिशियन का कार्ड है। तो मैजिशियन जो है कोई इंसान जिसने आपको पहले ही पसंद कर लिया था और उनसे ही जो है वो आपकी शादी हो रही है, तो इस तरीके की सिचुएशन है। हालाँकि ये पेरेंट्स को नहीं पता होगा, लेकिन आप दोनों को ये चीज़ पता है। नेक्स्ट आ रहा है फूल का कार्ड है। फूल जो है न्यू बिगनिंग को दिखाता है, आपकी लाइफ जो है वो क्रिएट हो रही है। यहाँ पे नेक्स्ट आ रहा है, अब मैं आपको इवेंट्स बताती हूँ। तो इस तरीके की सिचुएशन है कि ट्रेडिशनल यहाँ पे शादी हो रही है। यहाँ पर जो है आपके पर्सन, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, अपने जेंडर से रेजोनेट करना, लेकिन यहाँ पे मेल जो है वो आपको उठा कर लेकर जा रहे हैं। इस तरीके की सिचुएशन है, उनको <laughs> इतनी एक्साइटमेंट होगी कि वो आपको कैरी करके ही उठा कर लेकर जाना चाहेंगे। तो उस तरीके की सिचुएशन है। यहाँ पे मुझे हैवी कर्टन्स या एक अच्छा खुशनुमा माहौल, वहाँ पे रूम फ्रेशनर या परफ्यूम्स की खुशबू आ रही होगी, हैवी कर्टन्स है वहाँ पर ब्लू या वॉयलेट कलर के, जो आपके रूम से जो है एक अच्छा माहौल जो है वो बना रहा होगा। और वहाँ पे हल्का म्यूजिक जो है आप लोग स्टार्ट करोगे हेजिटेशन को थोड़ा अलग करने के लिए। लेकिन यहाँ पर जो है जैसे मैंने कहा वो एक्साइटेड होंगे तो वो आपको उठाकर ही जो है वहाँ पर ले जाएँगे, जो भी बेडरूम होगा उस तरीके की सिचुएशन है, और आप भी उनका साथ दोगे। तो इस तरीके की सिचुएशन यहाँ पे हो रही है। नेक्स्ट आ रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स है। आप लोग सेलिब्रेट करोगे, जो भी खाने पीने की व्यवस्था होगी या जो भी आप लोग खाना पीना चाहोगे हल्का फुल्का, तो उस चीज़ से जो है बातचीत करोगे। कम से कम एक से डेढ़ घंटा आप लोगों की बातचीत होगी, फ्लर्टिंग होगी। उसके बाद जो है आप लोग एक एक्शन वाले मोड में आओगे और यहाँ पर मैजिशियन का कार्ड आया, मैनिफेस्टेशन है, वो आपको किस करेंगे। और यहाँ पे फोर हेड किस की मैं बात कर रही हूँ। शुरुआत में जो है वो आपको कंफर्टेबल करेंगे, लेकिन आपकी रिस्पेक्ट को बनाते हुए। तो आपके अंदर जो भी हेजिटेशन है या जो भी डर है, ऑब्वियसली फर्स्ट टाइम पे सबको होता है, इसमें कोई डरने की बात नहीं है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, सब में हेजिटेशन होती है। तो उस चीज़ को जो है वो काफ़ी हद तक ईज आउट करेंगे और फिर जो है वो आपके साथ आना चाहेंगे कि आपको वो प्रॉमिस करेंगे कि आपका वो लाइफ में जो है हमेशा साथ देंगे और आप भी उनके प्रॉमिस में जो है उनका साथ दोगे। तो इस तरीके की सिचुएशन है। अब वो न्यू बिगनिंग को स्टार्ट करेंगे। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स है। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स जो है वो इसी एनर्जी को दिखाता है, इक्वल गिव एंड टेक है यहाँ पर। आपके पर्सन जो है, खासकर मैं मेल की बात कर रही हूँ, तो वो जो है काफ़ी ज़्यादा गिविंग नेचर में होंगे। इस तरीके की सिचुएशन होगी, वो जो आपको गिफ्ट देंगे, जो भी चाहे ज्वेलरी का पीस हो चाहे कुछ और हो, लेकिन वो जो है आपको डीपली हग करना चाहेंगे एक अ, कह सकते हैं जादू की झप्पी देना चाहेंगे, जिससे आप कंफर्टेबल भी हो पाओ और उन्हें एक्सेप्ट भी कर पाओ, और वो डीपली आपको kiss भी करेंगे यहाँ पर। और मैं फोरहेड kiss और चीक के किसेस की बात कर रही हूँ, जो गालों पे kiss कर दी जाती है। तो यहाँ पर जो है आपके मन में कोई हेजिटेशन ना रह जाए या फिर आपको कोई डर ना लगे, तो पहले वो आपको कंफर्ट तरीके से करना चाहेंगे। नेक्स्ट आ रहा हायरोफेंट है। यहाँ पर ये बिलीफ सिस्टम या ट्रेडिशनल पर्सन है, तो वो एकदम से जो है आपके साथ एक ऐसी सिचुएशन नहीं क्रिएट कर रहे हैं कि जो थोड़ी डिफ़िकल्ट हो, जो आपको थोड़ी अजीब लगे, ऐसा नहीं कर रहे हैं। धीरे धीरे जो है वो अपनी स्ट्रेंथ को दिखाना चाहेंगे। तो इसी तरीके से जो है वो जो आप चाहोगे कि वो आपसे पूछेंगे मैं हाथ रख लूँ या मैं kiss कर लूँ, तो इस तरीके की सिचुएशन रहेगी। धीरे धीरे जो है आप दोनों ही एक दूसरे को एक्सेप्ट कर लोगे। और स्ट्रेंथ का कार्ड है, Leo एनर्जी है। जैसे ही आप दोनों इस तरीके के इंटीमेट मूवमेंट में आओगे, जैसे कि आप किसिंग कर रहे हो, यहाँ पे आप दोनों एक दूसरे को जो है टच कर रहे हो और उस फीलिंग को जो है वो महसूस कर पा रहे हो, तो उस तरीके से जो है यहाँ पर सिचुएशन होगी। और वो आपको हर एक स्टेप पर जो है वो पूछने वाले हैं। तो जो भी इंटीमेट तरीका है एक अनड्रेस करने का, ये एक तरीके से जो मतलब रिस्पेक्टफुल वे में हो, ऐसा ना लगे इंसान को कि पता नहीं मेरे साथ क्या ही हो रहा है, तो वो चीज़ ना लगे। और आपको वो पूछ कर ही वो इस तरीके से करेंगे और आपको कहेंगे कि आपको ज़्यादा हेजिटेशन करने की ज़रूरत नहीं है, अब हम एडल्ट हो चुके हैं। तो इस तरीके की सिचुएशन होएगी। नेक्स्ट आ रहा है सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है, वो जो है आपके साथ इस तरीके की लविंग सिचुएशन में आ जाएंगे। यहाँ पे मुझे ऐसा बहुत ज़्यादा एडल्ट चीज़ें नहीं महसूस हो रही हैं क्योंकि ये फर्स्ट टाइम होगा, वो आपको बहुत ज़्यादा ईजिली जो है वो इस तरीके से करना चाहेंगे, पैम्पर करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो है वो आपको एज ए, जैसे कैसे कहूँ मैं, जैसे मैन है वो जो है बैठे हुए हैं तो वो जो है आपको अपनी बाहों में पूरी तरीके से भर लेंगे। तो इस तरीके की सिचुएशन है। या आप अगर आप एक वुमेन है तो आप जो है उनकी गोद में जो है काफ़ी हद तक सिर रख लेंगे। तो शुरुआत आपकी इसी तरीके से होने वाली है डिसेंट वे में। तो यहाँ पे ऐसी ही सिचुएशन है। धीरे धीरे जो है वो आप दोनों में किसिंग जो है वो बढ़ती जाएगी और एक दूसरे के जो है हार्मोनल सिचुएशन में भी आप क्रिएट करोगे। यहाँ पे जो है लिप बाइटिंग है और यहाँ पर किसिंग बहुत ज़्यादा है। तो किसिंग जो है वो आई थिंक, हालांकि गिनना बड़ा मुश्किल है, लेकिन यहाँ पर थाउजेंड टाइम्स तो ज़्यादा हो ही जाएगी। तो आप अपना जो रेजिस्टेंस है वो खो ही दोगे और आप कहोगे जो हो रहा है उसे होने दो। तो उस तरीके से आप दोनों के बीच में ऐसी चीज़ें आ जाएंगी। नेक्स्ट आ रहा है टू ऑफ कप्स है। ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा किसिंग करेंगे और लिप्स पे करेंगे, चेस्ट एरिया, ब्रेस्ट एरिया, कोई ऐसा बॉडी पार्ट नहीं रहेगा कि आप उनको किसिंग नहीं करेंगे या वो आपको किसिंग नहीं करेंगे। डीपली जो है वो आपको टच करेंगे, sensual टचेस देंगे, जिससे आपके हार्मोन्स जो है काफ़ी हद तक अराउजल में आ जाए और आप उस मूवमेंट को, उस प्लेजरेबल मूवमेंट को फील कर पाओ। तो यहाँ पे टू ऑफ कप्स आया है, सोलमेट के तरीके से है। यहाँ पे आप लोगों के बीच में जो पोजीशंस हो रही है वो काफ़ी हद तक सिंपल हो रही है, मिशनरी हो रही है, लेकिन उसी तरीके की आ, पोजीशंस जो है वो रहेंगी, क्योंकि फर्स्ट टाइम है और आपको वो पेनफुल कंडीशन नहीं देना चाहते हैं। यहाँ पे जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा वन या टू टाइम ही हो रहा है और आप लोग जो है काफ़ी हद तक ऑलरेडी पहले थके हुए थे तो और ज़्यादा थक जाओगे और सो जाओगे। तो इस तरीके की सिचुएशन है। लेकिन टेन ऑफ कप्स आया है, जो आपकी इमोशनल फुलफिलमेंट थी वो जो है आपको मिल रही है और उस इंसान की, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, आप दोनों को ही इमोशनली फुलफिलमेंट हो रही है। और वो जो है सोने से पहले भी आपको फोरहेड किस करना बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे। तो यहाँ पे दोनों के मन में जो है एक रिस्पेक्टफुल और एक सो आ, कह सकते हैं सोलमेट वाली जो है सिचुएशन यहाँ पे हो रही है। तो आप दोनों ही एक दूसरे को किसिंग करना चाहोगे और आपकी शायद इच्छाएँ भी हो कि मुझे जो है वो यहाँ पे जाना है या मुझे वहाँ पे लेके जाओगे, तो वो कहेंगे कि हाँ चलो चलते हैं, वहाँ घूम के आएँगे। इस तरीके की सिचुएशन है। वो आपको बताएँगे, आपकी तारीफ़ करेंगे कि आपको उनमें क्या पसंद है और वो आपसे भी इसी तरीके की चीज़ें पूछेंगे। तो आपकी काफ़ी ज़्यादा कॉन्वर्जेशन होगी, sensual कॉन्वर्जेशन भी होगी, लेकिन एक बॉन्डिंग जो है वो इमोशनल बॉन्डिंग आपकी क्रिएट हो रही है इसी नाइट में। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे कुछ sensual मैसेजेस, वो क्या करना चाहते हैं, किस तरीके से आपको देखना चाहते हैं। तो पहला आ रहा है आपके लिए S W A K sealed with a kiss, तो किस कर लिया है तो आप अपने हो, इस तरीके की सिचुएशन है। नेक्स्ट आ रहा है come over to me to my place, watch movies with me, तो आपसे वो हर चीज़ की नापसंद पसंद ये सब चीज़ें पूछेंगे। नेक्स्ट आ रहा है I am dying to find out if you are as good in real life as you are in my fantasies. तो वह उन्होंने पहले सोचा था कि आप उनकी फैंटेसीज में जितने अच्छे हो उतना ज़्यादा सच्चाई में भी हो, और वो आपको बताएँगे कि आप सच में जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छे हो। नेक्स्ट आ रहा है I have intense love feelings for you like Jack and Rose. Next आ रहा है you can destroy me with a single gaze. तो उन्हें ऐसा लगता है कि आप जो है सिर्फ एक दफ़े उन्हें देख ही लोगे और वो जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाएँगे। तो बहुत स्वीट सी एनर्जी आई है। नेक्स्ट आ रहा है क्रॉस पोजीशन। नेक्स्ट आ रहा है I want to score more with you tonight. Next आ रहा है let's fulfil each other's fantasies. Next आ रहा है dirty loud messy rough now. Next आ रहा है सरेंडर टू मी, एक दूसरे को सरेंडर कर रहे हो। नेक्स्ट आ रहा है I want to do bad things with you. Next आ रहा है you are the one I want you, तो वो आपको चाहते हैं, सिर्फ आपको चाहते हैं। नेक्स्ट आ रहा है boobs, the proof that men can focus on two things at once, तो काफ़ी ज़्यादा चेस्ट या निपल सकिंग होगी यहाँ पर। नेक्स्ट आ रहा है I want hickeys, Eskimo kiss, peck kiss, जैसे मैंने कहा था वो बहुत सारी किसेस करेंगे आपको। Candy kiss, under water kiss, nibbling and I wanted desperately, तो बहुत ज़्यादा डेस्परेशन में जो है वो किसिंग करेंगे और बहुत ज़्यादा करेंगे। तो चलिए देखते हैं इस एनर्जी से रिलेटेड कुछ चार्म्स।
तो यहाँ पर जो है पीसफुलनेस, डव आया है, पीसफुलनेस आपको महसूस होगी और आप दोनों ही जो है अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा खुश होगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे स्पिरिचुअल कनेक्शन आया है, तो स्पिरिचुअल कनेक्शन जो है आपका डिवाइनली एक तरीके से गाइडेड था, तो आप दोनों को एक दूसरे की डेस्टिनी में आना ही था। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एक स्पून आया है, तो अगर आप कंसीव करने के पूरे पूरे चांसेस हैं, तो आपको अगर नहीं करना है तो आप लोग समझदार हो क्या करना चाहिए। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एक लॉक आया है, तो यहाँ पे दोनों के हार्ट चक्रा जो है वो एक्टिवेट हो जाएंगे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जो है एक सोल कनेक्शन यहाँ पे बन रहा है, तो उसी तरीके की एनर्जी है। तो चलिए देखते हैं कुछ लव सॉन्ग आप दोनों के लिए किस तरीके की आप लोगों की feelings रहेंगी। तो पहला आ रहा है स्लो मोशन जुवेनाइल, तो बहुत ही स्लो मूवमेंट में ये जो आ, कह सकते हैं Intimate NIGHT रहेगी, लेकिन काफ़ी हद तक इफेक्टिव रहेगी। नेक्स्ट आ रहा है बिलोंग विद यू नीलोफर याना का। नेक्स्ट आ रहा है यूज मी बिल विदर्स का। नेक्स्ट आ रहा है गिव मी अ kiss लोलो जोए का। और नेक्स्ट आ रहा है that's way love goes Janet Jackson का। तो यहाँ पे love जो है वो एक्चुअली में क्रिएट हुआ है, ठीक है। तो ये थी पाइल नंबर टू आपकी reading. उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.